जय हिंद भारतीय सेना के आगामी फौजियों। तो चलो दोपहर के एक बज चुके हैं और समय हो चुका है हमारा आज का इंडियन आर्मी का बहुत ही स्पेशल क्लास करने का। आज से आपकी रोज दोपहर एक बजे देखो GK GS topic special test शुरू हो रही है, जो कि आपकी 17 अप्रैल आर्मी परीक्षा के लिए रहेगी। ये सभी के लिए है, चाहे जीडी हो, ट्रेडमैन हो, टेक्निकल हो, नर्सिंग असिस्टेंट हो, वुमेन मिलिट्री पुलिस हो, सभी के पेपर में इसमें से सवाल आएगा ही आएगा। टॉपिक वाइज सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास, ठीक है। पुरस्कार से आने वाले सवालों को हम लोग करेंगे। जो भी क्वेश्चंस देखो आपके पुरस्कार से आते हैं, उन सभी क्वेश्चंस को जो है हम लोग आज बनाने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी दे, ये देख सकते हो जो है प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है, ये अभी आपका 16 अक्टूबर को भी आर्मी जीडी का क्लास में आया था और 13 नवंबर को भी आर्मी जीडी के पेपर में आया था। 16 अक्टूबर को भी आर्मी जीडी का पेपर में सेम सवाल, 13 नवंबर को भी आर्मी जीडी का पेपर में सेम सवाल। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए जीके जीएस टॉपिक आज से शुरू हो रहा है आपका। बहुत दिनों से आप लोग बोल रहे थे कि सर प्लीज़ क्लास लेके आइए, क्लास लेके आइए, टॉपिक वाइज क्लास करवाइए सर। तो आज से जो है आपका शुरू हो रहा है। याद रखेंगे रोज़ दोपहर एक बजे जो है देखो आपका जीके जीएस का टॉपिक वाइज क्लास आएगा आज से, और रोज़ शाम सात बजे जो है देखो हम लोग मॉडल टेस्ट पेपर बनाने वाले हैं। तो रोज़ दोपहर एक बजे जीके जीएस टॉपिक टेस्ट और रोज़ शाम सात बजे मॉडल टेस्ट पेपर, एक बजे और शाम सात बजे, इन दोनों क्लास में सभी लोग को जरूर जुड़ना है, हंड्रेड परसेंट जुड़ना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन से शुरू कर रहा हूँ। शुरू करने से पहले जरा एक एक बार सबको शेयर करके दिखा दो, जितना ज़्यादा अपने दोस्त तक शेयर कर सकते हो सभी लोग शेयर कर दो। सारे लोग लाइक बटन प्रेस कर लेंगे और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास को। क्वेश्चन नंबर वन के साथ जो है देखो शुरू करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन देखो आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है।
देखो आपके यहाँ पे यह दिया गया है कि नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम भारतीय हैं। Who is the first Indian to win Nobel Prize? C V Raman, Rabindranath Tagore, Amartya Sen या फिर मदर टेरेसा। निम्नलिखित में से कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार प्रथम बार दिया गया था? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करना जो प्रथम भारतीय हैं प्राप्तकर्ता वो कौन है? तो वो है देखो रविन्द्रनाथ टैगोर। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन बी रविन्द्रनाथ टैगोर। इनको कब मिला था? तो याद रखिएगा इनको जो नोबेल पुरस्कार है यह मिला था 1913 में, ठीक है। किस क्षेत्र में मिला था ये पूछा जाता है, तो इनको मिला था साहित्य के क्षेत्र में। क्लियर रखेंगे सबको, साहित्य के क्षेत्र में। किस लिए मिला था? तो इनकी गीतांजलि कविता की संग्रह वाली पुस्तक थी, उसके लिए इनको दिया गया था, गीतांजलि पुस्तक के लिए, ठीक है। 1913 में मिला था, साहित्य के क्षेत्र में मिला था, गीतांजलि पुस्तक के लिए मिला था। प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय कौन है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर है, प्रथम एशियाई भी हैं ये। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है आपका देखो कि मरणोपरांत प्रथम भारत रत्न किन्हें दिया गया? Who was given the first Bharat Ratna posthumously? M M Shri Ramachandran, B R Ambedkar, K Kamaraj या फिर लाल बहादुर शास्त्री। निम्नलिखित में से कौन है जिन्हें मरणोपरांत प्रथम भारत रत्न प्राप्त हुआ? सभी अपना टेस्ट लगाते हुए चलेंगे अभी, बिल्कुल टेस्ट की तरह अभी बनाइएगा, बाद में नोट कर लीजिएगा जो टेलीग्राम ग्रुप में पीडीएफ दूंगा उससे। तो मरणोपरांत जो भारत रत्न है वह देखो दिया गया है लाल बहादुर शास्त्री जी को। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी लाल बहादुर शास्त्री। इनको कब मिला था? तो याद रखना उन्नीस में नवाजा गया था। क्लियर हो गया सभी का। और इनके बाद मरणोपरांत मिला था सुभाष चंद्र बोस जी को, याद रखिएगा, इनके बाद मिला था सुभाष चंद्र बोस जी को। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है आपका, देखो यह दिया गया है कि नोबेल पुरस्कार किस देश द्वारा दिए जाते हैं। Nobel prizes are given by which country? France, Sweden, Switzerland या फिर यूएसए। निम्नलिखित में से कौन सा देश है जिसके द्वारा नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो नोबेल पुरस्कार जो है यह देखो दिया जाता है स्वीडन के द्वारा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी स्वीडन। क्लियर है सभी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे। अगले सवाल पे यह है आपका, यहाँ पे देखो कि नोबेल पुरस्कार कब प्रारंभ किए गए? When were the Nobel prize started? 1901, 1905, 1934 या फिर 1900। जो नोबेल पुरस्कार है इसकी शुरुआत कब हुई थी? जो नोबेल पुरस्कार है इसका कब शुरुआत किया गया? तो जो नोबेल पुरस्कार है इसका शुरुआत हुआ था देखो 1901 में। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन ए 1901। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। याद रखेंगे जो यहाँ आपको पीडीएफ मिलेगी उसमें यहाँ पे ए कर लीजिएगा सभी, ठीक है। यहाँ पे मिस्टेक हुआ ए होगा, यहाँ पे सबको ध्यान में रखेंगे। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है, देखो ये क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे आपसे किया गया है कि मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली प्रथम पहली महिला कौन थी? Who was the first Indian to win the Nobel win the Miss Universe title? Madhu Sapre थी या पर्सिस खम्बाटा थी या रीता फारिया थी या सुस्मिता सेन थी? निम्नलिखित में से कौन है जिन्हें मिस यूनिवर्स के खिताब से नवाजा गया था प्रथम भारतीय? तो देखो मिस यूनिवर्स खिताब प्राप्त करने वाली जो प्रथम भारतीय महिला है वो कौन है? तो वह है सुस्मिता सेन। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। अब यहीं पर याद रखिए यहाँ पर रीता फारिया भी हैं, ये प्रथम मिस वर्ल्ड प्राप्त करता थी, प्रथम भारतीय जिन्हें मिस वर्ल्ड से नवाजा गया था कौन? तो रीता फारिया। सबको देख लीजिएगा, रीता फारिया जो है प्रथम मिस वर्ल्ड प्राप्त करता थी, मिस वर्ल्ड प्रथम प्राप्त करता भारतीय, ठीक है, प्रथम भारतीय थे जिन्हें मिस वर्ल्ड दिया गया था रीता फारिया को। और मिस यूनिवर्स किसे दिया गया प्रथम भारतीय को? तो वो है सुस्मिता सेन। चलिए मिस यूनिवर्स हो गया सुस्मिता सेन और मिस वर्ल्ड हो गई रीता फारिया। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका, यहाँ पे देखो यह आपको दिया गया है कि भारत रत्न सम्मान प्राप्त करने वाली पहली महिला है। Who is the first women to receive Bharat Ratna award? Mother Teresa, Indira Gandhi, Lata Mangeshkar या फिर सरोजनी नायडू। निम्नलिखित में से कौन है जो कि प्रथम भारत रत्न सम्मान करने वाली प्रथम महिला है, भारत रत्न सम्मान प्राप्त करने वाली प्रथम महिला है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को बताना है। तो भारत रत्न सम्मान प्राप्त करने वाली जो प्रथम महिला है वो है देखो इंदिरा गांधी। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी इंदिरा गांधी। क्लियर है सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है आपका, देखो सात नंबर सवाल है यहाँ पे कि भारत रत्न से विभूषित विभूषित प्रथम विदेशी हैं। Who is the first foreigner to be honoured with Bharat Ratna? Doctor Nelson Mandela या फिर खान अब्दुल गफ्फार खान या फिर डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग या फिर यासर अराफात। कौन है जिन्हें भारत रत्न से प्राप्त भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम विदेशी कौन है? ये जो है आपको यहाँ पे बताना है। चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम विदेशी कौन है?
तो वो है देखो खान अब्दुल गफ्फार खान। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी खान अब्दुल गफ्फार का। ये जो है भारत रत्न से विभूषित प्रथम विदेशी हैं। चलिए अगले सवाल को करेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है आपका, देखो ये दिया गया है कि रविन्द्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? In which year was Rabindranath Tagore awarded the Nobel Prize? 1911, 1912, 1913 या फिर 1917। मैंने अभी अभी जस्ट पढ़ाया था ना, जल्दी से आंसर करोगे और सभी लोग बताओगे क्या होगा। अभी बताया है, जल्दी से कर दो। रविन्द्रनाथ टैगोर जो है उनको किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार मिला था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी 1913। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि नोबेल पीस प्राइज, नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय कौन है? Who is the Indian to receive the Nobel Peace Prize? Hargobind Khorana, Rabindranath Tagore, Mother Teresa या फिर अमर्त्य सेन। क्वेश्चन में अंतर है, ध्यान रखना। नोबेल पीस प्राइज, नोबेल शांति पुरस्कार, शांति के क्षेत्र में किसे जो है प्रथम बार नोबेल पुरस्कार मिला है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो देखिए शांति के क्षेत्र में नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाली, नोबेल प्राइज पीस प्राइज पाने वाली जो प्रथम भारतीय है वो है देखो मदर टेरेसा। मदर टेरेसा को जो है नोबेल पीस प्राइज से प्रथम बार नवाजा गया था, ये जो है प्रथम भारतीय हैं। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगले सवाल को करेंगे। अगला सवाल है आपका, देखो यहाँ पे यह दिया गया है कि नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ बांटे जाते हैं? Where are the Nobel Prize distributed annually? Manila, Stockholm, Geneva या फिर न्यूयॉर्क। जो नोबेल पुरस्कार है ये प्रतिवर्ष कहाँ बांटे जाते हैं? क्या होगा राइट आंसर? ये जो है आपको यहाँ पे बतानी है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे और सभी लोग बताएंगे। तो जो नोबेल पुरस्कार है यह देखो प्रतिवर्ष बांटे जाते हैं स्टॉकहोम में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी स्टॉकहोम। क्लियर है सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे। अगला सवाल जो है यह देखो यहाँ पे दिया गया है आपका कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किस वर्ष से प्रदान किए जा रहे हैं? In which year the Nobel Prize in economics are being awarded? 1900, 1901, 1961 या फिर 1969। किस वर्ष से जो है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जा रहे हैं? तो अर्थशास्त्र जो नोबेल पुरस्कार के क्षेत्र में प्रदान हो रहे हैं अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, वो है देखो उन्नीस सौ उनहत्तर। उन्नीस सौ उनहत्तर से जो है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिए जा रहे हैं। कहीं कहीं आपको उन्नीस सौ उनहत्तर की जगह उन्नीस सौ अड़सठ भी मिलेगा, तो ये भी सही हो जाएगा, ध्यान में रखेंगे। दोनों में से कोई एक ही मिलेगा, या तो उनहत्तर मिलेगा या फिर अड़सठ मिलेगा। चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है देखो आपका, यह दिया गया है कि भारत रत्न से विभूषित प्रथम विभूति है। Who is the first person to be honoured with Bharat Ratna? Jawaharlal Nehru, doctor Rajendra Prasad, doctor S Radhakrishnan या फिर डॉक्टर भगवान दास। निम्नलिखित में से कौन है भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? क्या होगा राइट आंसर सभी को बताना है। चलिए जल्दी से आंसर कीजिए और बताइए भारत रत्न प्राप्त करते प्रथम व्यक्ति कौन है? तो वह व्यक्ति जो प्रथम भारत रत्न प्राप्त करता है वो कौन है? तो वह है देखो डॉक्टर एस राधाकृष्णन।
डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो, यह आपको दिया गया है कि भारत रत्न का डिजाइन किस वृक्ष के पत्ते की तरह बनाया गया है। The design of Bharat Ratna is made like a leaf of which tree. बरगद का वृक्ष, पीपल का वृक्ष, नारियल का वृक्ष या फिर चंदन का वृक्ष। जो भी क्वेश्चन अभी आप कंटिन्यू कर रहे हो सभी के सभी क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बहुत बार आए हुए हैं। तो बताइए जल्दी से क्या होगा इंडियन आर्मी में, बहुत बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। भारत रत्न का डिजाइन किस वर्ष के पत्ते के बनाए तरह बनाया गया है? तो यह है देखो पीपल के वृक्ष के पत्ते के समान। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन बी पीपल के वृक्ष के पत्ते के समान। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार मिला था वर्ष। CV Raman got the Nobel Prize in the year 1930, 1931, 1932 या फिर 1934। जो सीवी रमन है इनको नोबेल पुरस्कार कब मिला था? जो सीवी रमन है इनको नोबेल पुरस्कार से कब नवाजा गया था? तो सीवी रमन को जो नोबेल पुरस्कार है यह देखो मिला था 1930 में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए 1930। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो, यह दिया गया है कि नोबेल पुरस्कार किसकी स्मृति में दिए जाते हैं? In whose memory the Nobel Prize are given? Albert Einstein, Alfred Nobel, Alfred Warner या फिर डी में है इनमें से कोई नहीं। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे और सभी लोग बताएंगे। देखो जो भी क्वेश्चन नोबेल पुरस्कार से बनता है वो सारा का सारा मैंने आपका करवा दिया है। और इंडियन आर्मी के लिए नोबेल पुरस्कार बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे इंडियन आर्मी हमेशा क्वेश्चन करती है नोबेल पुरस्कार से। नोबेल पुरस्कार किसकी स्मृति में दिए जाते हैं? तो यह दिए जाते हैं अल्फ्रेड नोबेल के। क्या हो गया राइट आंसर? तो option B Alfred Nobel. Clear है सभी का? चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। 16 नंबर सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खेल कूद के क्षेत्र से संबंधित नहीं है? Which of the following awards is not related to the field of sports? Arjun पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार या फिर नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार है जो कि खेल कूद के क्षेत्र से संबंधित नहीं है? तो वह पुरस्कार है आपका देखो नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार। चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो 18 नंबर सवाल है कि खेलों के उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? Which award is given for outstanding performance in sports? Bharat Ratna, Arjun पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार या फिर पद्मश्री पुरस्कार। बताना है कि खेलों के उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए जो है निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो वह पुरस्कार है देखो आपका अर्जुन पुरस्कार। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन बी अर्जुन पुरस्कार। क्लियर हो गया सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे 18 नंबर सवाल है कि भारत को प्रथम नोबेल पुरस्कार किस विषय के लिए दिया गया था? For what subject was India given the first Nobel Prize? भौतिकी, साहित्य, औषधि विज्ञान या फिर रसायन विज्ञान। मैंने बताया प्रथम किन्हें मिला तो रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला, कब मिला? तो 1913 में मिला। किस क्षेत्र में मिला? मैंने ये भी करवाया था पहले क्वेश्चन में ही। तो यह मिला था देखो साहित्य के क्षेत्र में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी साहित्य हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। 19 नंबर सवाल है आपका यहाँ पे कि प्रोफेसर अमर्त्य सेन को किस वर्ष अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला? In which year did professor Amartya Sen get the Nobel Prize in economics? उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे या फिर उन्नीस सौ छियानवे। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। तो जो प्रोफेसर अमर्त्य सेन है इन्हें जो नोबेल पुरस्कार है यह मिला था देखो उन्नीस सौ अंठानवे में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। किन्हें मिला, कब मिला था? तो उन्नीस सौ अंठानवे में मिला था प्रोफेसर अमर्त्य सेन को। हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल जो है यह देखो आपको यहाँ पे दिया गया है, यह है आपका क्वेश्चन है कि खेल प्रशिक्षकों के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया गया? In which year Dronacharya award for sports coaches were institute were instituted? उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ सतासी या फिर उन्नीस सौ अठासी। चलो बताओ यहाँ पे क्या होगा। जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है खेल प्रशिक्षकों के लिए वह कब से शुरू किया गया, कब से जो है प्रदान किया गया? तो इसकी शुरुआत हुई देखो उन्नीस सौ पचासी से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचासी। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल जो है ये देखो आपका यहाँ पे ये किया गया है आपसे क्वेश्चन है कि रैमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश द्वारा प्रदान किया जाता है? Ramon Magsaysay award is given by which country? Thailand, Myanmar, Philippines या फिर इंडोनेशिया। जो रैमन मैग्सेसे पुरस्कार है यह किस देश के द्वारा दिया जाता है? क्या होगा आंसर सभी को करना और बताना है। जो रैमन मैग्सेसे पुरस्कार है इसको किस देश के द्वारा प्रदान किया जाता है? तो यह देखो प्रदान किया जाता है फिलीपींस के द्वारा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी फिलीपींस। क्लियर है सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल जो है यह है देखो आपका यहाँ पे यह आपसे किया गया है कि एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है। The Asian Nobel Prize is known as Gandhi Shanti पुरस्कार, रैमन मैग्सेसे पुरस्कार, भारत रत्न या फिर अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार। जो एशियाई नोबेल पुरस्कार है इसको एक और किस नाम से जाना जाता है, या फिर एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से एक और किस अवार्ड को जाना जाता है? तो वह अवार्ड है देखो आपका रैमन मैग्सेसे अवार्ड। जो रैमन मैग्सेसे अवार्ड है इसे एशियाई नोबेल पुरस्कार भी बोला जाता है। चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए दिए जाते हैं? Oscar award are given for the best performance in which field? पत्रकारिता, समाचार सेवा, फिल्म या फिर खेल। जो ऑस्कर पुरस्कार है यह किस क्षेत्र में श्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए दिया जाता है? क्या होगा राइट आंसर? ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। तो यह दिया जाता है फिल्म के क्षेत्र के लिए। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी फिल्म हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो यह आपको दिया गया है अगला सवाल आपसे किया गया है कि सिनेमा के विकास में योगदान के लिए निम्नलिखित में से किसके, किसे के नाम पर सर्वोच्च पुरस्कार दिया जाता है? In whose name the highest award is given for contribution to the development of cinema? Amitabh Bachchan, Raj Kapoor, Dada Saheb Phalke या फिर मीना कुमारी। क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो देखो, जो सिनेमा के विकास के क्षेत्र में किसके नाम से सर्वोच्च पुरस्कार दिया जाता है, तो वह दिया जाता है दादा साहेब फाल्के के नाम से, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। अब देखो, पूछा जाता है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्राप्तकर्ता प्रथम कौन है, तो वो है देखो देविका रानी। सबको याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो देविका रानी है इनको प्रथम बार नवाजा गया था दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से। ये बहुत बार पूछा जाता है, देविका रानी को नवाजा गया था प्रथम बार दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से। ठीक है, चलिए अगले सवाल को करेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो, यह आपको दिया गया है, ये क्वेश्चन है आपका कि व्यास सम्मान किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है। Vyas Samman is given for excellence in which field? Film, साहित्य, नृत्य या फिर संगीत। जो व्यास सम्मान है यह किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है, तो यह दिया जाता है देखो साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी साहित्य हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार उपन्यास के लिए दिया जाता है? Which of the following awards is given for novel? Bharat Ratna, Booker पुरस्कार, पुलित्जर पुरस्कार या फिर डी में है, इनमें कोई भी सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार है जो कि उपन्यास के लिए दिया जाता है? तो देखो निम्नलिखित में से वह पुरस्कार जो उपन्यास के लिए दिया जाता है वो है बुकर पुरस्कार। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी बुकर प्राइज। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे 27 नंबर सवाल है कि सिनेमा के क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? Which award is given for excellence in the field of cinema? Kalidas, Dada Saheb Phalke, Saraswati Samman या फिर अशोक चक्र। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार है जो कि सिनेमा के क्षेत्र के क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है? तो वह पुरस्कार है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो, यह है कि सिनेमा के क्षेत्र में आजीवन उपलब्धियों के लिए ऑस्कर पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? Who was the first Indian to get Oscar for lifetime achievement in the field of cinema? Anil Kapoor, Bhanu Athaiya, Satyajit Ray या फिर विमल राय। निम्नलिखित में से कौन है जिसे सिनेमा के क्षेत्र में आजीवन उपलब्धियों के लिए ऑस्कर पुरस्कार दिया गया और वो पहले भारतीय है पाने वाले ऑस्कर पुरस्कार? तो देखो वह भारतीय जिन्हें आजीवन उपलब्धियों के लिए ऑस्कर से नवाजा गया वह है आपके देखो सत्यजीत रे। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी सत्यजीत रे। इसे याद रखिएगा, यहाँ पे क्या दिया है? आजीवन उपलब्धियों के लिए, जिन्होंने आजीवन उपलब्धि प्राप्त की उसके लिए जो प्रथम भारतीय हैं जिन्हें ऑस्कर पुरस्कार मिला वो है सत्यजीत रे। लेकिन अगर केवल बोले एक फिल्म में पाने वाले ऑस्कर प्रथम भारतीय कौन है, तो वो है देखो आपके भानु अथैया। इसको नोट कर लेना, दोनों अलग अलग क्वेश्चन बनता है आपका, ठीक है, भानु अथैया बोला जाता है। अगर पूछे आजीवन उपलब्धि के लिए ऑस्कर पाने वाले प्रथम भारतीय तो वो हो गया सत्यजीत रे। और बोले केवल कि फिर कि वह कौन भारतीय हैं जिन्हें प्रथम बार ऑस्कर से नवाजा गया तो वह है भानु अथैया, ठीक है। इन्होंने जो गांधी फिल्म की थी उसके लिए भानु अथैया जी को नोबेल, उन-, उनके लिए जो है रा-, भारत रत्न से नवाजा गया था भानु अथैया को, जिन्होंने गांधी फिल्म की थी उसके लिए नोबेल इन्हें नवाजा गया था आपका ऑस्कर से। लेकिन जो सत्यजीत रे हैं इन्हें आजीवन उपलब्धियों के लिए ऑस्कर से नवाजा गया था। दोनों अलग अलग बनते हैं, सबको जरूर याद रखें, कंफ्यूज मत होना। आजीवन उपलब्धियों के लिए ऑस्कर पाने वाले पहले भारतीय तो सत्यजीत रे, और किसी फिल्म के लिए ऑस्कर पाने वाले प्रथम भारतीय तो वह है भानु अथैया। क्लियर हो गया। चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे कि ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? Who was the first women to receive the Jagan, to receive the ये ज्ञानपीठ अवार्ड? महादेवी वर्मा, अमृता प्रीतम, महाश्वेता देवी या फिर आशा पूर्णा देवी। ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली महिला, महिला कौन थी? क्या होगा राइट आंसर? ये जो है आपको यहाँ पे करना है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली जो प्रथम महिला है वो है आशा पूर्णा देवी। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन डी आशा पूर्णा देवी। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। ये है आपका यहाँ पे कि वीरता के लिए दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? Which is the second highest award for gallantry? Paramvir Chakra, Ashok Chakra, Vir Chakra या फिर महावीर चक्र। वीरता के लिए दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? क्या होगा राइट आंसर? तो देखिए वीरता के क्षेत्र में दिया जाने वाला तो जो दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है वो है महावीर चक्र। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी महावीर चक्र। चलिए अगले सवाल को करेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो 31 नंबर सवाल है कि अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? यहाँ अर्जुन होगा, ठीक है, याद रखिएगा मिस्टेक हुई है यहाँ पे, ये सही नहीं है इंग्लिश में होना चाहिए था Arjun award is related to which field? खेल, शांति, कला या सामाजिक सद्भाव। जो अर्जुन पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? Arjun award is related to which field? तो जो अर्जुन पुरस्कार है यह संबंधित है खेल के क्षेत्र से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए। अगला सवाल जो है ये है देखो आपका यहाँ पे यह दिया गया है कि वीरता के लिए सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? Which is the highest award for gallantry? Paramvir Chakra, Vir Chakra, Ashok Chakra या फिर इनमें से कोई नहीं। बताना है कि वीरता के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है। क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग बताएंगे और करेंगे कि वीरता के क्षेत्र में जो है दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है, तो वो है देखो आपका परमवीर चक्र। दोनों याद रखिएगा, वीरता के लिए सर्वोच्च पुरस्कार परमवीर चक्र और वीरता के लिए दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार तो हो गया महावीर चक्र। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से पुरस्कृत स्व-, सर्वप्रथम साहित्यकार कौन है? Who is the first literature to award awarded by the Bharatiya Jnanpith award?
जी शंकर कुरूप, ताराशंकर बंदोपाध्याय, केवी केवी पुटप्पा या फिर आपके देखो नेक्स्ट में दिया हुआ है उमाशंकर जोशी। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से पुरस्कृत प्रथम साहित्यकार कौन है? तो वह साहित्यकार जिन्हें प्रथम बार भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया है वो है देखो जी शंकर कुरूप। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन ए शंकर कुरूप। क्लियर हो गया। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल जो है ये है देखो आपका यहाँ पे यह दिया गया है कि बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Borlaug prize is related to which field? खेल, कृषि, अंतर्राष्ट्रीय समक्ष या फिर शांति। जो बोरलॉग पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? इसे नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार भी बोलते हैं, याद रखना। तो जो नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार है यह देखो संबंधित है कृषि से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी कृषि हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। पैंतीस नंबर सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि बीसी राय पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? BC Roy award is related to which field? चिकित्सा, विज्ञान, संस्कृति तथा कला, विशेष सेवा। जो बीसी राय पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? क्या होगा राइट आंसर? ये जो है आप सबको यहाँ पे करना है। तो जो बीसी राय पुरस्कार है यह देखो संबंधित है चिकित्सा से। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए चिकित्सा। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र वालों को दिया जाता है? Jnanpith award is is related is given to people of which field? साहित्य, इतिहास, नाटक या नृत्य। जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है यह किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो यह प्रदान किया जाता है देखो साहित्य के क्षेत्र में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए साहित्य। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका देखो यहाँ पे कि सरस्वती सम्मान के प्रथम प्राप्तकर्ता है। Who is the first recipient of Saraswati Samman? Sir Ramakant Rath, Harivansh Rai Bachchan, Harbhajan Singh या फिर विजय तेंदुलकर। निम्नलिखित में से कौन है जिसे सरस्वती सम्मान से प्रथम बार नवाजा गया? तो सरस्वती सम्मान प्राप्त करने वाले जो प्रथम प्राप्त करता है वो है देखो हरिवंश राय बच्चन। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी हरिवंश राय बच्चन हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि ध्यानचंद पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Dhyanchand award is related to which field? भौतिकी के लिए, खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए, शांति और अर्थशास्त्र के लिए या फिर खेलों के सराहनीय प्रदर्शन के लिए। जो ध्यानचंद पुरस्कार है यह किस क्षेत्र में दिया जाता है? चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा, सभी को करना है, गलती किसी से भी नहीं होनी चाहिए। तो जो ध्यानचंद पुरस्कार है ये तो सबको जान रहे हैं कि खेल से ही संबंधित है, लेकिन देखो यहाँ खेल वाला दो ऑप्शन है कि खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए या फिर खेलों के सराहनीय प्रदर्शन के लिए। तो देखिए जो ध्यानचंद पुरस्कार है ना वो खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए दिया जाता है। ठीक है, आप खेलों में जो जीवन भर प्रदर्शन करते हो उसके लिए ध्यानचंद पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो, यह आपको दिया गया है कि रैमन मैग्सेसे पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है। Ramon Magsaysay award is related to which field? जो रैमन मैग्सेसे पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? सबको करना और बिल्कुल सही करना है, गलती कोई भी मत करिएगा। सरकारी सेवा, भारतीय दर्शन, संस्कृति या फिर कला। तो जो रैमन मैग्सेसे पुरस्कार है यह देखो संबंधित है सरकारी सेवा से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए सरकारी सेवा। हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि व्यास सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Vyas Samman award is related to which field? साहित्य, संस्कृति, साहित्य, सामाजिक सद्भाव या फिर इनमें से कोई नहीं। जो व्यास सम्मान पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो जो व्यास सम्मान पुरस्कार है यह देखो संबंधित है साहित्य से। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन बी साहित्य। चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Dronacharya award is related to which field? चिकित्सा, खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए, खेल प्रशिक्षण या फिर खेलों के सराहनीय प्रदर्शन के लिए। जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? क्या होगा राइट आंसर सभी को बताना है। जिन्होंने भी अभी तक भी क्लास क्वेश्चन को लाइक नहीं किया वो सभी लाइक बटन प्रेस कर दीजिएगा, उसके साथ साथ शेयर कीजिएगा अपने और फ्रेंड्स के साथ। और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देंगे। तो जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है यह देखो संबंधित है खेल प्रशिक्षण से, स्पोर्ट्स कोचिंग से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे बयालीस नंबर सवाल है कि सरस्वती सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Saraswati Samman award is related to which field? चिकित्सा, सामाजिक सद्भाव, साहित्य या फिर संस्कृति। जो आपका सरस्वती सम्मान है पुरस्कार यह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो जो सरस्वती सम्मान पुरस्कार है यह आपका संबंधित है साहित्य से। क्या होता है राइट आंसर? तो ऑप्शन सी साहित्य। हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो तैंतालीस नंबर सवाल है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Jnanpith award is related to which field? साहित्य, संचार, संस्कृति या फिर नेतृत्व। जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है यह किससे संबंधित है? सभी को यहाँ पे बताना है, मिस्टेक कोई नहीं करेगा। तो यह आपका संबंधित है किससे? सभी को लोग बताइए जल्दी से क्या होगा। तो जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है यह देखो आपका साहित्य से संबंधित है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि मान बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Man Booker Prize is related to which field? अंतर्राष्ट्रीय समक्ष, संचार, पत्रकारिता या फिर साहित्य। जो मान बुकर पुरस्कार है यह किस क्षेत्र में दिया जाता है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है, गलती कोई भी नहीं करेंगे। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा, सभी को करना है, गलती किसी से भी नहीं होनी चाहिए। जो मान बुकर पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह आपका संबंधित है देखो साहित्य से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी, जिन्होंने भी डी को किया है बिल्कुल सही बताया है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। पैंतालीस नंबर सवाल है आपका कि ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Grammy award is related to which field? संगीत, अंतर्राष्ट्रीय समक्ष, पत्रकारिता या फिर संचार। जो ग्रैमी पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? चलिए जल्दी से आंसर करेंगे और सभी लोग बताएंगे कि जो ग्रैमी पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है। संबंधित है देखो पत्रकारिता से, जर्नलिज्म से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी हो गया सभी का। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन जो है ये है आपका यहाँ पे देखो ये किया गया है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है। ये दोबारा वही क्वेश्चन आ गया है, तो यह सब कोई जानते हैं संबंधित है फिल्म से। क्या हो गया राइट आंसर इसका? तो ऑप्शन डी, ये तो क्लियर है सबका।
चलिए अगले सवाल को करेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो सैंतालीस नंबर कि भारत रत्न का सम्मान पाने वाला खेलों का पहला व्यक्ति है। Who is the first sportsman to be awarded Bharat Ratna? Milkha Singh, Sunil Gavaskar, Dara Singh या फिर सचिन तेंदुलकर। ये जो है एकमात्र है, प्रथम भी है और एकमात्र भी है, याद रखिएगा। क्या होगा राइट आंसर सभी लोग बताइए। भारत रत्न सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति कौन है? तो यह है देखो सचिन तेंदुलकर। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। याद रखना ये प्रथम और एकमात्र भी है, ठीक है, वन एंड ओनली है। अगले सवाल को करेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो कि निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? Which of the following is the highest civilian award of India? Padma Bhushan, Bharat Ratna, Padmashri या फिर ज्ञानपीठ पुरस्कार। निम्नलिखित में से भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन है? ये जो है आप सबको यहाँ पे बताना है। चलिए जल्दी से आंसर कीजिए सभी लोग बताइए। तो भारत का जो सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है वो कौन है? तो वो है भारत रत्न। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो, यह आपको दिया गया है कि मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय कौन थी? Who was the first Indian to win Miss Universe title? वो कौन है? तो वो है देखो सुष्मिता सेन। क्या होता है राइट आंसर? तो option D Sushmita Sen. Clear है सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। तो यहाँ पे फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है आपका देखो कि कौन सा पुरस्कार सम्मान केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है? Which award और honour is given only to be defence personnel? Bharat Ratna, Dronacharya पुरस्कार, कलिंग पुरस्कार या फिर अशोक चक्र। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा पुरस्कार या सम्मान है जो कि केवल रक्षा कर्मियों को ही दिया जाता है? तो यह कौन सा सम्मान है? तो यह है देखो अशोक चक्र। जो अशोक चक्र है यह केवल रक्षा कर्मियों को ही मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला सवाल है आपका इक्यावन नंबर यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च सैनिक अलंकरण है? Which of the following is the highest military decoration of India? Ashok Chakra, Kirti Chakra, Paramvir Chakra या फिर महावीर चक्र। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा पुरस्कार है जो कि भारत का सर्वोच्च सैनिक अलंकरण है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को जो है यहाँ पे बताना है। तो वह पुरस्कार है देखो पीवीसी परमवीर चक्र। जो परमवीर चक्र है यह भारत का सर्वोच्च सैनिक अलंकरण है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका देखो बावन नंबर सवाल है यहाँ पे कि पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Pulitzer Prize is awarded is related to which field? पत्रकारिता, कला, चाहे चिकित्सा या फिर विज्ञान। जो पुलित्जर पुरस्कार है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? क्या होगा राइट आंसर सभी को करना और बताना है। जो पुलित्जर पुरस्कार है यह किससे संबंधित है? तो यह आपका संबंधित है देखो पत्रकारिता से। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए पत्रकारिता। चलिए अब जो है यहाँ पे आ रहा है आपका तिरपन नंबर सवाल और जो कि आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद आखिरी क्वेश्चन हो जाएगा, ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Oscar award related to which field? Film, साहित्य, जनसेवा या फिर संचार। जिन्होंने अभी तक क्लास क्वेश्चन को लाइक नहीं किया वो सभी लाइक बटन प्रेस करेंगे, उसके साथ साथ शेयर कीजिएगा अपने और फ्रेंड्स के साथ, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देंगे। तो ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह संबंधित है फिल्म से। क्या हो गया? तो ऑप्शन ए। अब जो है आज का लास्ट क्वेश्चन और इसी के साथ आज का क्लास और पुरस्कार से संबंधित जितने भी क्वेश्चन है आपके वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे, कंप्लीट हो जाएंगे।
कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? Kalinga award is related to which field? जनसेवा, विज्ञान, विशिष्ट सेवा या फिर इनमें से कोई नहीं। जो कलिंग पुरस्कार है यह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह देखो संबंधित है विज्ञान से, साइंस से। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी। क्लियर हो गया सभी का। चलिए इसी के साथ जो है आपके आज के 54 क्वेश्चंस करवा दिए गए हैं। सबको अपना स्कोर जरूर शेयर करोगे। होमवर्क आपका कोई भी नहीं है, सारा का सारा क्वेश्चन आपका करवाया जा चुका है। देखो जो भी क्वेश्चन आपका इंडियन आर्मी में पुरस्कार से संबंधित पूछा जाता है वो करीब करीब 54 क्वेश्चन बनते थे आपके दो तीन अलग अलग बुक से, तो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से 54 क्वेश्चन से वो सारे के सारे आपके हो चुके हैं। अभी इस टॉपिक से आपका एक भी क्वेश्चन अलग नहीं है जो इस क्लास में आपका नहीं है, सारे के सारे क्वेश्चन आपको दे दिए, करवा दिए गए हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर आपको आज का क्लास का पीडीएफ दे दिया जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जाते जाते सभी क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। ऑल ऑफ you bye, मिलते हैं आपसे सीधा शाम।